हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TETPOINT. आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं communities versus group, WhatsApp community और ग्रुप में क्या अंतर है, जानिए व्हाट्सएप ने क्या कहा, इसी पर बातचीत करेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके, और शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे YouTube Channel के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो के शीर्षक की तरफ। आसान शब्दों में समझें तो व्हाट्सएप कम्युनिटी फीचर ग्रुप का ही ग्रुप ही है, जिसमें कई सारे ग्रुप को एक ही कम्युनिटी के अंदर रखा जा सकता है। वहीं इसमें वन टैप वीडियो कॉलिंग के साथ ग्रुप कॉल में एक साथ बत्तीस लोगों को भी शामिल किया जा सकता है। मेटा के स्वामित्व वाले व्हाट्सएप ने हाल ही में अपने प्लेटफॉर्म पर कम्युनिटी फीचर को रोल आउट किया है। व्हाट्सएप कम्युनिटी फीचर के जरिए पोल किया जा सकेगा और वन टैप वीडियो कॉलिंग के अलावा वीडियो कॉलिंग में किसी ग्रुप में एक साथ बत्तीस लोग शामिल हो सकते हैं। इस फीचर का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि आप सभी ग्रुप को एक कम्युनिटी के अंदर रख सकेंगे। कम्युनिटी के अंदर अधिकतम पचास ग्रुप तक को एक साथ एक ही कम्युनिटी में शामिल किया जा सकता है। बता दें कि कम्युनिटीज़ को पहली बार अप्रैल में कंपनी द्वारा टेस्ट किया गया था और अब इसे सभी के लिए रोल आउट किया जा रहा है। कैसे अलग है कम्युनिटी फीचर, देखते हैं एक झलक। रिपोर्ट के अनुसार व्हाट्सएप कम्युनिटी फीचर को एक ही तरह के ग्रुप को व्यवस्थित करने के लिए लाया गया है। इसकी मदद से पड़ोस के कई सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स और ऑफिस के ग्रुप्स को अलग-अलग कम्युनिटी फीचर में रखा जा सकेगा। यानी एक कम्युनिटी ऑफिस की बनाई जा सक-, सकती है जिसमें ऑफिस से संबंधित सभी ग्रुप होंगे। वहीं एक कम्युनिटी में पड़ोसी और इसी तरह के अन्य ग्रुप को शामिल किया जा सकता है। व्हाट्सएप ग्रुप का व्हाट्सएप ऐप का मानना है कि इसमें बहुत सारे ग्रुप को मैनेज करना आसान हो जाता है। व्हाट्सएप कम्युनिटी फीचर को आसान शब्दों में समझें तो यह ग्रुप का ग्रुप ही है।
ग्रुप का ग्रुप ही है, जिसमें कई सारे ग्रुप को एक ही कम्युनिटी के अंदर रखा जा सकता है। वहीं इसमें वन टैप वीडियो कॉलिंग के साथ ग्रुप कॉल में एक साथ बत्तीस लोगों को भी शामिल किया जा सकता है। व्हाट्सएप ने बताया दोनों के बीच का अंतर। जान लेते हैं दोनों में क्या अंतर है। लेकिन नए फीचर के लॉन्च होने के तुरंत बाद यूजर्स ने एक कम्युनिटी फीचर की तुलना ग्रुप से की और इसकी ज़रूरत पर सवाल भी उठाए। सवालों के जवाब देने के लिए व्हाट्सएप ने गुरुवार को ट्विटर पर एक वीडियो शेयर किया, जिसके कैप्शन में उन्होंने लिखा, कम्युनिटी और ग्रुप्स के बीच का अंतर समझाया गया है। व्हाट्सएप के अनुसार व्हाट्सएप ग्रुप यूजर्स को सभी को एक ही कन्वेंशन कन्वर्सन कन्वर्सेशन में शामिल होने की अनुमति देता है और परिवार को और दोस्तों से जुड़ने में मदद करता है, जबकि कम्युनिटी फीचर स्कूल, पड़ोस, कैंप आदि से जुड़ता है और सभी संबंधित ग्रुप्स को एक स्थान पर लाने में मदद करता है और सभी को अनाउंसमेंट ग्रुप में एक साथ लूप में रखता है। यह स्लैक या डिस्कॉर्ड जैसा कुछ है, लेकिन WhatsApp spin end to end encrypted message सहित के साथ कम्युनिटी में एडमिन एंड अनाउंसमेंट चैनल के माध्यम से पूरे कम्युनिटी के साथ अपडेट शेयर कर सकते हैं। इस तरह से इसमें अंतर होता है। इस तरह यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स।